Good afternoon everyone, आप सभी का फिर से स्वागत है कंपटीशन Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। हम डील कर रहे हैं current affairs और आज हमारे लिए है एमसीक्यू डे, यानी कि नेशनल और इंटरनेशनल current affairs जो हमने कल डील की थी, आज हम उसके ऊपर क्या करने वाले हैं, एमसीक्यू सॉल्व करने वाले हैं और ये समझने वाले हैं कि जो current affairs हैं उनको हम किस तरीके से हमारे एग्जाम में हमारे एमसीक्यू के माध्यम से हम उसको डील कर सकते हैं। सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को हम एक छोटी सी इंफॉर्मेशन दे देते हैं। आपके CGPSC की जो लोक सेवा आयोग की जो राज्य सेवा परीक्षाएं होती हैं, जो तीन चरणों में होती हैं, प्रीलिम्स, Mains और इंटरव्यू, उसके जो दो मेजर चरण होते हैं प्रीलिम्स और Mains, जिनके लिए आपको अलग-अलग टेस्ट सीरीज में भटकना पड़ता है। इस बार आप लोगों को अलग-अलग टेस्ट सीरीज में भटकना नहीं पड़ेगा। हमारा कंपटीशन Community के जितने भी एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने मिल करके आप लोगों के लिए एक इंटीग्रेटेड Pre+Mains का क्या किया है, टेस्ट सीरीज यहाँ पर लॉन्च किया है 2024-25 के लिए। Pre+Mains के ये इंटीग्रेटेड क्या होंगे, आपके टेस्ट सीरीज होंगे और इसमें आपको 60% तक की क्या मिलेगी, छूट मिलेगी 60% तक की। कब से शुरू हो रहा है ये टेस्ट सीरीज? आपका शुरू हो रहा है 30 जून 2024 से। 21 जून को आप लोगों को इसका पूरा का पूरा सिलेबस मिल जाएगा। ये फॉर्मेट आप लोगों के लिए Pre+Mains का है, मतलब एक ही टेस्ट में एक ही सिलेबस के पहले आप लोग क्या करेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे, फिर उसी सिलेबस के आप लोग क्या करेंगे, क्वेश्चंस को डील करेंगे जो सब्जेक्टिव होंगे, यानी कि रिटन एग्जाम आप लोग देंगे, है ना। तो यहां से आप लोगों के लिए आप लोगों का टाइम, एनर्जी सब कुछ बचेगा। कुल मिलाकर के 75 इसमें टेस्ट होने हैं, माफ कीजिएगा 85 टेस्ट होने हैं, इसमें 85 टेस्ट होने हैं, जिसमें से 55 जो टेस्ट होंगे वो प्रीलिम्स के लिए डेडिकेटेड होंगे और 30 टेस्ट जो होंगे वो किसके लिए डेडिकेटेड होंगे, Mains के लिए डेडिकेटेड होंगे। और ये दोनों ही टेस्ट सीरीज साथ-साथ चलेंगे, क्योंकि आप लोगों का प्रीलिम्स का होना है एग्जाम फेब में होता है, इसलिए जो प्रीलिम्स के हैं वो आपके द-, अ, 15 जनवरी 2025 तक चलेंगे, लेकिन जो आपके Mains के हैं वो कब तक चलेंगे, 10 नवंबर 2024 तक। यानी कि ये दोनों ही आप लोगों के लिए क्या है, एक तो इंटीग्रेटेड टेस्ट सीरीज है, ऊपर से ये क्या है आपका लॉन्ग टर्म टेस्ट के रूप में आप लोगों को देखने मिल रहा है। हॉलिस्टिकली आपके पूरे सिलेबस को कवर कराया जाएगा किसमें, इस टेस्ट माध्यम से। Pre+Mains के अप्रोच पर रहेगा, जिससे कि आप लोगों का क्या होगा, पूरा का पूरा जो एनर्जी है वो सेव हो जाएगा। अलग-अलग टेस्ट सीरीज में ना भाग करके एक ही टेस्ट में आप लोगों को सर्वगुण संपन्न टेस्ट सीरीज देखने को यहाँ पर मिल रही है, है ना। तो ये क्या है, integrated syllabus for prelims and Mains का test, so that you can prepare your exam smoothly and smartly. This test series will help you to prepare for both exams, that is pre and Mains at the same time. Now through these test series you can save your time as well as your energy and effort.
और ये हमारे कुछ स्टूडेंट्स के टेस्टिमनी है, है ना। तो ज़्यादा इंफॉर्मेशन के लिए आप हमारे सेंटर्स पर वॉक इन करके भी क्या कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। आप हमें दिए हुए नंबर्स पर, जो हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर्स हैं, वहां पर आप कॉल कर सकते हैं। आप हमसे इंफॉर्मेशन कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी ले सकते हैं। आपको हर तरीके से मदद करने की कोशिश की जाएगी। साठ परसेंट तक की छूट अभी आप लोगों को इसमें दी जा रही है, किसमें, टेस्ट सीरीज में। और ये शुरू कब से होने वाली है, तीस june 2024 से क्या होने वाली है, ये शुरू होने वाली है। और कंप्लीट सिलेबस आप लोगों को इक्कीस जून को क्या हो जाएगा, अवेलेबल करा दिया जाएगा। ठीक है, चलिए आज से आज का अपना सेशन शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन होगा, what can be the total number of ministers in government of India. भारतीय सरकार में मंत्रियों की कुल संख्या कितनी हो सकती है? ऑप्शन नंबर ए 15% ऑफ कुल सदस्यता ऑफ लोकसभा, मतलब टोटल मेंबरशिप ऑफ लोकसभा के पंद्रह प्रतिशत, टोटल मेंबरशिप ऑफ पार्लियामेंट के पंद्रह प्रतिशत, टोटल मेंबरशिप ऑफ राज्यसभा के पंद्रह प्रतिशत, या फिर इनमें से कोई नहीं। आप लोगों को मालूम है <clears throat> भारतीय सरकार में जो कुल मिलाकर के मंत्री हो सकते हैं वो कितने हो सकते हैं, इक्यासी मंत्री हो सकते हैं। वर्तमान में प्रधानमंत्री समेत बहत्तर मंत्रियों ने क्या किया है, शपथ ले ली है। तो आप लोगों को बताना है ये जो मंत्री परिषद की संख्या है ये आपका कितनी हो सकती है। ऑप्शन ए पंद्रह प्रतिशत लोकसभा की सदस्यता के हिसाब से, ऑप्शन नंबर बी मैक्सिमम पंद्रह परसेंट <clears throat> पार्लियामेंट की सदस्यता के हिसाब से कुल मिलाकर के, मतलब लोकसभा राज्यसभा दोनों को मिला करके, या फिर पंद्रह प्रतिशत of total membership of Rajya Sabha, या फिर इनमें से कोई नहीं। <clears throat> तो इसका जवाब हो जाएगा आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर ए, यानी कि लोकसभा में जितने सदस्य होंगे उनके पंद्रह प्रतिशत मैक्सिमम क्या बनाया जा सकता है, आपका काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बनाया जा सकता है या फिर मंत्री परिषद बनाया जा सकता है। और ये <clears throat> प्रावधान पहले से भारतीय संविधान में नहीं था, इसे जोड़ा गया है इक्यानवेवा संविधान संशोधन अधिनियम 2003 के माध्यम से। तो ये भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, in which article of Indian constitution council of ministers to aid and advise president is mentioned. मतलब भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति की सहायता और सलाह के लिए मंत्री परिषद का गठन किया जाएगा, इसका उल्लेख है। अनुच्छेद तिहत्तर, अनुच्छेद चौहत्तर, अनुच्छेद पचहत्तर या फिर अनुच्छेद छिहत्तर।
बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि अभी चुनाव हुए हैं इसलिए ये आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा ये सवाल। ए तिहत्तर, बी चौहत्तर, सी पचहत्तर या फिर डी छिहत्तर, इनमें से किसमें मंत्रिपरिषद के गठन संबंधित प्रावधान किए गए हैं? तो आंसर हो जाएगा आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर बी आर्टिकल चौहत्तर। अनुच्छेद चौहत्तर में बोला गया है राष्ट्रपति की सलाह एवं परामर्श के लिए क्या होगा, एक मंत्री परिषद का गठन किया जाएगा। भारतीय सरकार के मंत्रियों का कार्यकाल कितना होता है? Very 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 important. Tenure of ministers of government of India is five years from the date of election. चुनाव की तारीख से पांच वर्ष तक, पांच वर्ष from five years from the date of publication in official gazette, मतलब आधिकारिक राजपत्रक में प्रकाशन की तारीख से पांच वर्ष तक, या फिर पहली बैठक से पांच, पहली बैठक की तारीख से पांच वर्ष तक, five year from the date of first meeting, या फिर नन ऑफ द अबव, उपरोक्त में से कोई नहीं। भारत सरकार के मंत्रियों की कार्यकाल कितना होता है ये आप लोगों से पूछा जा रहा है। चुनाव की तारीख से पांच वर्ष, आधिकारिक राजपत्रक में प्रकाशन की तारीख से पांच वर्ष, पहली बैठक की तारीख से पांच वर्ष, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहां से आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर हो जाएगा D, none of the above. जो आपके मंत्री होते हैं अनुच्छेद 75 के हिसाब से, भारतीय संविधान की अनुच्छेद 75 के हिसाब से जो आपके मंत्री होते हैं वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत कार्य करते हैं। राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत यानी कि प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट के हिसाब से क्या करते हैं, काम करते हैं। इसलिए यहां पर आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा आपका आंसर। अगला है satellite mission Trishna is a joint mission of which of the two countries. मतलब सैटेलाइट मिशन तृष्णा किन दो देशों का संयुक्त मिशन है? India Russia, India Sri Lanka, India France या फिर इंडिया और नेपाल, माफ कीजिएगा नेपाल और Bangladesh. India Russia A, option number B India Sri Lanka, या फिर option number C India France, या फिर ऑप्शन नंबर डी नेपाल और बांग्लादेश। तो यहां पर आप लोगों का जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इंडिया और फ्रांस का एक ये क्या है, जॉइंट वेंचर है। कौन सा? तृष्णा नामक एक सैटेलाइट मिशन। अगला क्वेश्चन है हमारे पास में, इलेक्ट्रॉनिक टोल संग्रह के लिए पूर्ववर्ती फास्ट टैग की जगह कौन सी तकनीक आएगी? हाल ही में भारत सरकार ने यह घोषित घोषणा की है कि हमारा जो फास्ट टैग्स है या फिर R F I D based, R F I D based फास्ट टैग्स जो कि क्या है, इलेक्ट्रॉनिक टोल टैक्स कलेक्शन का एक सिस्टम है, उन्हें बंद करके क्या कर दिया जाएगा, एक नई तकनीक लाई जाएगी। वो इनमें से किस पर आधारित है, ये आप लोगों से सवाल पूछ रहा है। Global radio frequency tags, option number B global navigation satellite system, option number C global x-ray polarimeter tags, या फिर option number D none of the above. Option number A global radio frequency tag, option number B global navigation satellite system, option number C global x-ray polarimeter tag, या फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। इसका आप लोगों को जवाब देना है। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए जवाब हो जाएगा option number B global navigation satellite system. Global navigation satellite system ये आपका क्या है, टेक्निक है जिस पर आधारित सक्षम ऑन बोर्ड यूनिट्स लगाए जाएंगे। सक्षम ऑन बोर्ड यूनिट्स लगाए जाएंगे किस पर आधारित, ग्लोबल नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम पर आधारित। जैसे आरएफआईडी क्या है, रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन। इस रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन टेक्निक पर बेस्ड क्या होता है, फास्ट टैग्स होते हैं। उसी प्रकार जीएनएसएस पर बेस्ड क्या होगा, सक्षम होगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल, sixteenth BRICS summit to be held in 2024 is to be hosted by. 2024 में होने वाला ब्रिक्स का सोलहवां शिखर सम्मेलन किसके द्वारा आयोजित किया जाएगा? ऑप्शन नंबर ए दक्षिण Africa, option number B Bharat, option number C China, या फिर option number D Russia. A South Africa, B India, C China या फिर डी रशिया। 2023 में पंद्रहवीं ब्रिक्स सम्मेलन का गठन साउथ अफ्रीका में किया गया था, मतलब उसकी मेजबानी, अध्यक्षता। अब 2024 में सोलहवीं ब्रिक्स जो आपकी शिखर सम्मेलन है उसका कहाँ किया जाना है, तो यहां से आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आंसर, रशिया। यानी कि रूस में क्या होना है, सोलहवीं ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन होना है। अगला क्वेश्चन है, where was the recently held G seven meet organise. मतलब हम सभी को मालूम है तेरह से लेकर के पंद्रह जून 2024 को क्या हुआ है, जी सेवन का सम्मेलन किया गया है, जिसमें भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी ने अपने तीसरे कार्यकाल में पहली विदेश यात्रा की है, है ना। ये कहां पर ऑर्गेनाइज कराया गया था, ये इसका सवाल है। ऑप्शन नंबर ए है इटली, ऑप्शन नंबर बी है टर्की, ऑप्शन नंबर सी बाली या फिर option number D Japan. A Italy, B Turkey, C Bali या फिर डी जापान। तो इसका जवाब हमारे पास में हो जाएगा option number A Italy. Option number A Italy. Italy में क्या किया गया है, जी सेवन का वर्तमान आयोजन किया गया है, जो जी सेवन की पचासवीं वर्षगांठ को क्या करता है, एक आ, मार्क करता है, है ना। चलिए आगे चलते हैं। Who is appointed as the new chief of Indian Army? भारतीय सेना के नए प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Option number A lieutenant general Jagjit Singh, option number B lieutenant general general Upendra Dwivedi, option number C general Mohit Bakshi या फिर option number D general Manoj Pande. A lieutenant general Jagjit Singh, B lieutenant general Upendra Dwivedi, option number C general Mohit Bakshi या फिर डी जनरल मनोज पांडे। तो यहां पर आप लोगों के लिए जवाब हो जाएगा option number B lieutenant general Upendra Dwivedi को हाल ही में थल सेना, भारतीय थल सेना यानी कि इंडियन आर्मी का क्या बनाया गया है, नया प्रमुख बनाया गया है। और ये जगह लेंगे किसकी, ये जगह लेंगे जनरल मनोज पांडे की। जनरल मनोज पांडे का 30 जून को कार्यकाल समाप्त हो जाएगा और 30 जून से ही कौन, आपके लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी क्या ले लेंगे, कार्यभार संभाल लेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय नौसेना की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट बन गई है? Who amongst the following became first women helicopter pilot of Indian Navy? Option number A है हमारे पास में air marshal Parneet Kaur, option number B है commander Priyanka Singh, option number C है अनामिका बी राजीव या फिर ऑप्शन नंबर डी है शुभांगी गोस्वामी। इनमें से कौन वो व्यक्ति है, व्यक्तित्व है जिन्होंने भारतीय नौसेना की पहली महिला हेलीकॉप्टर पायलट बन गई हैं और इन्हें प्रेस्टीजियस गोल्डन विंग दिया गया है, golden wings of Indian Navy से सम्मानित किया गया है। कौन है ये? Air marshal Parneet Kaur, commander Priyanka Singh, Anamika B Rajeev या फिर शुभांगी गोस्वामी। तो ये है आपकी option number C Anamika B Rajeev.
आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत में निम्नलिखित एथलीटों में से किसने 5000 और 10000 मीटर दौड़ में नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है? भारतीय एथलीट्स में से किसने 5000 और 10000 मीटर दौड़ में नया रिकॉर्ड बनाया है? ए है ऑप्शन गुलवीर सिंह, बी है आपका मंजीत बाजवा, सी है गगनदीप संधू या फिर डी है दीपक खट्टर। कौन से एथलीट हैं जिन्होंने 5000 मीटर और 10000 मीटर यानी कि 5 किलोमीटर और 10 किलोमीटर के दौड़ में राष्ट्रीय क्या बना रहा है, रिकॉर्ड बनाया है? A Gulveer Singh, B Manjeet Bajwa, C Gagandeep Sandhu या फिर डी दीपक खट्टर। तो यहाँ पर आपके लिए option number A Gulveer Singh है वो व्यक्ति या फिर एथलीट भारत के जिन्होंने क्या किया है, राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है 5000 और 10000 मीटर रेस में। Who amongst the following is are declared ICC player of the month May 2024? निम्नलिखित में से किसे ICC player of the month घोषित किया गया है? पहले हैं गुडाकेश मोती, दूसरे हैं चमारी अट्टापट्टू, तीसरे हैं विराट कोहली और चौथे हैं रोहित शर्मा। और हमारे पास ऑप्शंस हैं केवल ए, केवल एक यानी कि गुडाकेश मोती, केवल एक और दो यानी कि गुडाकेश मोती और Chamari Athapaththu. Option number C है हमारे पास केवल एक और चार यानी कि गुडाकेश मोती और रोहित शर्मा। और ऑप्शन नंबर डी है हमारे पास तीन और चार यानी कि रोहित शर्मा और विराट कोहली। तो किन्हें या फिर किन्हें किन्हें अभी आईसीसी ने क्या बनाया है, player of the month May घोषित किया है। तो यहाँ से आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आंसर, यानी कि गुडाकेश मोती और चमारी अट्टापट्टू। गुडाकेश मोती कहाँ से हैं? वेस्ट इंडीज, वेस्ट इंडीज के प्लेयर हैं। और चमारी अट्टापट्टू कहाँ के हैं? श्रीलंका, श्रीलंकन प्लेयर हैं। इन दोनों को क्या बनाया गया है, मई महीने में प्लेयर ऑफ द ईयर, माफ कीजिएगा, प्लेयर ऑफ द मंथ घोषित किया गया है। What is the correct sequence of grand slams in a year? मतलब एक साल में होने वाले जो ग्रैंड स्लैम्स हैं उनका सही क्रम क्या है? US Open, French Open, Wimbledon Open या फिर ऑस्ट्रेलियन ओपन। मतलब इनको इनके पहले होने से लेकर के आखिरी होने तक में क्या हो, करना है आप लोगों को, जमाना है। हर साल ये इसी चक्र में ही क्या होते हैं, ये सभी ग्रैंड स्लैम्स जो कि टेनिस से क्या है संबंधित खेल है, इन्हें क्या किया जाता है, खेला जाता है। तो ये कौन सा क्रम है ये आप लोगों को क्या करना है, पहचानना है। ऑप्शंस देख लीजिए ए, बी, सी और डी।
तो जो सबसे पहला होता है वो होता है आपका कौन सा? Australian Open. सबसे पहला कौन सा होता है आपके पास में? Australian Open. फिर दूसरा होता है आपके पास में फ्रेंच ओपन, तीसरे में होता है आपके पास में विंबलडन ओपन और चौथे में हो जाता है आपका क्या? US Open. तो आपके पास में ऑप्शन नंबर 4 2 3 1 कहां पर है देख लीजिए, 4 2 3 1, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही आंसर, 4 2 3 1। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे फ्रेंच ओपन पुरुष और महिला वर्ग का खिताब जीता है? 2024 में हुए फ्रेंच ओपन की बात की जा रही है। 2024 में फ्रेंच ओपन जो साल का दूसरा ग्रैंड स्लैम है, उसके विजेता पुरुष और महिला का नाम आप लोगों को बताना है। ऑप्शन नंबर ए है कार्लोस अल्कराज और Iga Swiatek, option number B है जेनिक सिनर और Aryan Aryna Sabalenka, option number C है नोवाक जोकोविच और आर्यना सबालेंका और ऑप्शन नंबर डी है नोवाक जोकोविच और कोको ग्रॉफ। तो इनमें से वो कौन सी जोड़ी है जिसने पुरुष एकल और महिला एकल का खिताब जीता है फ्रेंच ओपन में, ये आप लोगों को पता करना है। कार्लोस अल्कराज और ईगा स्वायतेक, जेनिक सिनर और आर्यन सबालेंका, नोवाक जोकोविच और आर्यन सबालेंका या फिर नोवाक जोकोविच और कोको ग्रॉफ। तो इसका आंसर आप लोगों के लिए हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कार्लोस अल्कराज और ईगा स्वायतेक ने क्या किया है, पुरुष एकल और महिला एकल का खिताब जीता है किसमें, फ्रेंच ओपन में। जबकि जो आपके जैनिक सिनर और आर्यना सबालेंका हैं, इन्होंने क्या जीता है, इसी साल ऑर्गेनाइज जो आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन था, ऑस्ट्रेलियन ओपन, उसका खिताब जीतने वाले ये हैं कौन, जैनिक सिनर और आर्यन सबालेंका। तो आपको ये चारों ही नाम क्या होने चाहिए, याद होने चाहिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किसने जर्मनी में एटीपी चैलेंजर टूर्नामेंट का खिताब जीता है? Who among the following won the ATP challenger tournament title of Germany? मतलब association of tennis professionals of world के द्वारा चैलेंजर टूर्नामेंट कराई गई है कहां पर, जर्मनी में। और इस जर्मनी में किसने उस टाइटल को जीत लिया है, ये आप लोगों को जवाब देना है। क्या ये ऑप्शन नंबर ए है सुमित नागल, क्या ये ऑप्शन नंबर बी है शरद कोहली, क्या ये ऑप्शन नंबर सी है अमित सिंह, या फिर ऑप्शन नंबर डी है धीरज कुमार। सुमित नागल, शरद कोहली, अमित सिंह या फिर धीरज कुमार।
तो यहाँ से आप लोगों के लिए इनका आंसर हो जाएगा option number A Sumit Nagal. और इन्होंने ये छह बार जीत चुका है, छह बार इन्होंने क्या जीत लिया है, या फिर ये इनका छठवां टाइटल है, सिक्स्थ टाइटल। एटीपी चैलेंजर जो टूर्नामेंट्स होते हैं उन्हें छह बार जीत चुके हैं कौन? सुमित नागल। और ये भारत के क्या है? टेनिस खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, टी ट्वेंटी विश्व कप में स्टॉप क्लॉक नियम से पेनल्टी पाने वाला पहला देश कौन सा बन गया है? Which country became the first penalty receiver by the stop clock rule in T twenty world cup? तेरह जून को होने वाले मैच में, तेरह जून को इंडिया वर्सेस अमेरिका का मैच हुआ, जिसमें इस अमेरिका को क्या किया गया है, स्टॉप क्लॉक पेनल्टी के माध्यम से क्या दिया गया है, पेनल्टी का सामना करना पड़ा है। जिसमें क्या होता है, एक जो बॉलिंग टीम होती है उसे एक ओवर की समाप्ति के बाद दूसरे ओवर को 60 सेकंड्स के अंदर शुरू करना होता है, लेकिन ऐसा नहीं कर पाने के उपलक्ष्य में दो बार वार्निंग दी जाती है। मतलब अगर दो बार किसी ने इस नियम का उल्लंघन किया, 60 सेकंड के बाद में क्या किया है, बॉलिंग शुरू की है दूसरे ओवर की, तो उन्हें दो बार क्या दिया जाएगा, वार्निंग दी जाएगी। लेकिन तीसरी बार उनको क्या कर दिया जाएगा, पाँच रनों की पेनल्टी दे दी जाएगी। मतलब सामने वाली जो टीम होगी, बैटिंग टीम, उन्हें पाँच रन एक्स्ट्रा दे दिए जाएँगे। और यही हुआ है किसके साथ में, अमेरिका के साथ में, यानी कि इंडिया को पाँच रन क्या कर दिए गए हैं, एक्स्ट्रा दे दिए गए। बाद में अमेरिका इस मैच को हार भी गई। ठीक है, तो यहाँ से हमारा आंसर क्या हो जाएगा, Which country became the first penalty receiver by stop clock, option number D America. अगला देखते हैं, 18वीं लोकसभा के मंत्री परिषद के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, पूछ रहा है। Which of the following is not true. Question को बहुत ध्यान से पढ़ेंगे आप लोग। Not true about the council of ministers of eighteenth Lok Sabha. क्या thirty, thirty cabinet ministers, thirty six state ministers, ten minister of states with independent charge, both A and B are not true. मतलब 30 कैबिनेट मिनिस्टर हैं, 36 राज्य मंत्री हैं और, अ, 10 स्वतंत्र प्रभार वाले राज्य मंत्री हैं, या फिर ए और बी दोनों सत्य नहीं है, यानी कि 30 भी नहीं है और 36 भी नहीं है। तो इसका आप लोग जवाब देंगे कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है।
कुल मिलाकर के हमारे कितने बहत्तर मंत्रियों ने इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर ने शपथ ली है, जिसमें से तीस कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो गया। पांच आपके state ministers with independent charge हैं और छत्तीस आपके क्या है, स्टेट मिनिस्टर्स हैं। छत्तीस क्या है, स्टेट मिनिस्टर्स हैं, है ना। तो यहां से हमारे लिए ऑप्शन नंबर बी सी हो जाएगा। क्या गलत, क्योंकि इसमें बोल रहा है दस इंडिपेंडेंट, दस राज्य मंत्री विथ इंडिपेंडेंट चार्ज हैं। नहीं, हमारे पास कितने हैं, पांच मंत्री हैं जो राज्य मंत्री हैं, कैसे, स्वतंत्र प्रभार वाले। तो यहां पर खत्म होता है हमारा आज का एमसीक्यू सीरीज। हम सोमवार को फिर आपसे मुलाकात करेंगे, जहां हम करेंगे क्या, छत्तीसगढ़ पर बेस्ड current affairs को सब्जेक्टिव वे में डील, यानी कि जून के तीसरे हफ्ते में जो भी हमारी समसामयिकी छत्तीसगढ़ से महत्वपूर्ण होंगी उनको हम डील करेंगे। मंगलवार को उन पर बेस्ड एमसीक्यू करेंगे। इस तरीके से आप अपनी current affairs की जर्नी में एक्सेल करते चलेंगे। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम CoCo।